Hello everyone, welcome back. हम देख रहे थे ह्यूमन रिप्रोडक्शन, जिसका second sub topic female reproductive system. उसमें आज हम देखने वाले हैं ब्रेस्ट की स्ट्रक्चर, structure of breast या Mammary Gland. Mammary Gland जो है फीमेल ह्यूमन का एक करेक्टरिस्टिक फीचर है, जिससे कि ये मैमल्स में शो होता है। मतलब मैमल्स जो नेम दिया गया है वो इन्हीं मेमरी ग्लैंड्स के बेसिस पे दिया गया है। तो Mammary Gland की स्ट्रक्चर देखने वाले हैं। अगर पोजीशन की हम बात करें तो इनकी पोजीशन होती है पेक्टोरल रीजन में पाए जाते हैं। जो चेस्ट वाला हिस्सा है इसको पेक्टोरल रीजन बोलते हैं, वहां पर ये पाए जाते हैं। यह है एक सेक्शनल व्यू। सेक्शनल व्यू की हम बात करें तो ये एक लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शनल व्यू है, मतलब लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शनल व्यू है जिसको ऐसे कट किया गया है। माना कि एक ब्रेस्ट है जिसको लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शनल व्यू लिया है, मतलब ऐसे खड़ा काटा गया है और हम देख रहे हैं इसको ऐसे, तो ये इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर है। साथ ही अगर हम बात करें इसमें रिब्स, रिब्स का जो सेक्शनल व्यू आ रहा है वो व्यू है ट्रांसवर्स वाला, क्योंकि रिब्स जो है वो ऐसे राउंड शेप में लगी हुई रहती हैं। आगे जो स्टर्नम है, यहाँ पे जो बोन है स्टर्नम, स्टर्नम से लगी रहती है रिब्स, और किस तरह से लगी रहती है, ऐसे राउंड शेप में, आगे से स्टर्नम से लगी रहती है, ऐसे दोनों तरफ से होती हुई पीछे जाती हैं। तो रिब्स का तो हो गया यहाँ पर कौन सा सेक्शन, ट्रांसवर्स सेक्शन, लेकिन ब्रेस्ट का हो गया लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन। अगर हम इसमें स्ट्रक्चर की बात करें तो ये रिब्स, रिब्स के ठीक आगे होती है पेक्टोरल मसल्स। पेक्टोरल मसल्स जो है वो स्केलेटन से रिलेटेड है। बॉडी में जितने भी स्केलेटन होते हैं वहां पर मसल्स लगी हुई रहती हैं। तो स्केलेटल बोन है जहां पे ये पेक्टोरल मसल्स लगी हुई हैं। इस पेक्टोरल मसल्स के आउटर में, इस ये जो पेक्टोरल मसल्स है ये ब्लैक कलर की जो बनाई हुई पेक्टोरल मसल है, इस पेक्टोरल मसल्स के आउटर में जो रेड वाली लाइन नजर आ रही है ये है पेक्टोरल Fascia, इसको कहते हैं पेक्टोरल Fascia. मसल्स के चारों तरफ पेक्टोरल Fascia पाया जाता है। ठीक इसके बाद, इस पेक्टोरल Fascia के बाद लगा होता है ब्रेस्ट। ब्रेस्ट की स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो इसमें कनेक्टिव टिश्यू है जो फ्रेमवर्क प्रोवाइड करवाता है, जो ग्रीन कलर से बनाया हुआ है वो कनेक्टिव टिश्यू है। कनेक्टिव टिश्यू भी मेनली दो टाइप के होते हैं, एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू और फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू। उसके बाद जो अंदर है फैट वाला रीजन रहता है, फैट भरा हुआ रहता है हाई क्वांटिटी में, और उसके अंदर फिर लोब्यूल प्रेजेंट रहते हैं। अगर आउटर लाइनिंग स्किन की बात करें तो ये यहाँ से शेप में इस तरह रहता है और आगे जो यहाँ पे पॉइंटेड एक nipple पाई जाती है जो कि डार्क पिगमेंटेड पार्ट होता है। अगर इसके फंक्शनल यूनिट की बात करें तो फंक्शनल यूनिट होती है एल्वियोलाई, जहां पर मिल्क सिक्रेशन होता है और सिंथेसिस होता है। मिल्क का निर्माण भी वहीं होता है और वहां से सिक्रेट भी किया जाता है। तो ये फंक्शनल यूनिट होती है।
ये सारी फंक्शनल यूनिट, ये बहुत सारी सेल्स होती हैं फंक्शनल यूनिट की, ये सारी फंक्शनल यूनिट मिलकर एक लोब बनाती हैं और ये लोब आगे फिर डिफरेंट डिफरेंट डक्ट्स के द्वारा nipple में जाके खुलता है। अब इसकी एक डिटेल स्टडी हम यहाँ पर देखेंगे, पर साथ ही हम बात करते हैं यहाँ पर इंटरकोस्टल मसल्स की। जो रिब्स हैं, रिब्स के बीच बीच में पाई जाती है इंटरकोस्टल मसल्स। इंटरकोस्टल मसल्स जो है रेस्पिरेशन, ब्रीथिंग से रिलेटेड है, ये रेस्पिरेशन में हेल्प करती है। इंटरकोस्टल मसल्स जो है ये जहां पर पाई जाती हैं उस स्पेस को बोलते हैं इंटरकोस्टल स्पेस। ये वाला स्पेस, इन दोनों रिब्स के बीच का स्पेस इंटरकोस्टल स्पेस। तो ऐसे रिब्स के बीच में जो पाया जाने वाला स्पेस है वो इंटरकोस्टल स्पेस कहलाता है। तो जो फोर्थ नंबर का इंटरकोस्टल स्पेस होता है, जैसे first intercostal space, second, third and fourth, ये दोनों रिब्स के बीच में जो स्पेस है फोर्थ नंबर का इंटरकोस्टल स्पेस, इसके ठीक जो है पैरेलल होती है nipple. तो nipple की लोकेशन क्या होती है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस के ठीक सामने। तो ये इसकी लोकेशन होती है। अगर हम इसकी फंक्शनल यूनिट को बात करें कि कैसे मिल्क सिक्रेशन होता है, तो हम यहाँ पर एक लोब्यूल जो है, ये वाला लोब्यूल, ये लोब है पूरा, इसको हम सिंगल लोब को इधर देख रहे हैं कि इसमें क्या-क्या स्ट्रक्चर पाई जाती है। जो एक लोब है सिंगल लोब, उसमें एल्वियोलाई है। एल्वियोलाई की संख्या यहाँ पर फिक्स नहीं होती है, ये डिफरेंट डिफरेंट फीमेल में वेरी करती हैं, मतलब इनकी संख्या याद रखने की जरूरत नहीं है, ये अलग-अलग फीमेल में वेरी करती हैं। इनकी संख्या हार्मोन पर भी डिपेंड करती हैं, तो ये संख्या कोई, अ, एक फिक्स संख्या नहीं होती है। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं एल्वियोलाई की, बहुत सारी एल्वियोलाई मिलकर एक सिंगल लोब बनाती हैं और ये सभी एल्वियोलाई एक आगे जाके एक ट्यूब्यूल में खुलती हैं जिसको हम बोल रहे हैं मेमोरी ट्यूब्यूल्स। जो ये, अ, हम, अ, समझने के लिए मान सकते हैं, जैसे ग्रेप्स, ग्रेप्स देखा होगा आपने, तो ये सारे ग्रेप्स मान सकते हैं, गुच्छा है ग्रेप्स का ऐसे, तो ग्रेप्स is मतलब एल्वियोलाई। तो बहुत सारी एल्वियोलाई अपनी अपनी साइड की ट्यूब्यूल में खुलती हैं, तो हर एक एल्वियोलाई की एक ट्यूब्यूल होती है जिनको हम मेमोरी ट्यूब्यूल बोल रहे हैं। ये मेमोरी ट्यूब्यूल मर्ज होके आगे बनाती है मेमोरी डक्ट्स। मतलब हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो मेमोरी ट्यूब्यूल्स है उनकी संख्या ज़्यादा रहेगी और मेमोरी डक्ट्स की संख्या कम रहेगी, क्योंकि जो मेमोरी डक्ट्स बनी है वो किससे बनी है, मेमोरी ट्यूब्यूल के मर्ज होने से, तो संख्या घट जाएगी। तो मेमोरी ट्यूब्यूल से संख्या कम रहेगी किसकी, मेमोरी डक्ट्स की। फिर ये मेमोरी डक्ट्स आगे जाके एक फूले हुए भाग में खुलती हैं, एक सिंगल पार्ट में, वो कहलाता है मेमोरी एम्पुला, फूला हुआ भाग एम्पुला, मेमोरी एम्पुला। और फिर ये मेमोरी एम्पुला आगे जाकर लेक्टिफेरस डक्ट में ओपन होता है और ये लेक्टिफेरस डक्ट nipple में ओपन होती है। अगर यहाँ पर बात करें तो ये, ये एक लोब है, ये एक लोब है, ये 15 से 20 होते हैं, लेकिन यहाँ डायग्राम में 5-6 बनाए हैं। तो ये एक लोब है, इन लोब की हर एक एल्वियोलाई अपने अपने साइड की मेमोरी ट्यूब्यूल में खुलेगी। फिर मेमोरी ट्यूब्यूल मर्ज होके फिर क्या बना लेगी, मेमरी डक्ट्स, और ये मेमरी डक्ट्स एम्पुला में खुलेगी, मेमरी एम्पुला ये फूला हुआ भाग, और फिर ये मेमरी एम्पुला एक सिंगल लेक्टिफेरस डक्ट के थ्रू nipple में खुलेगा। तो अगर हम संख्या की बात करें तो संख्या लोब की संख्या हुई 15 से 20, ठीक है, और हर एक लोब से जुड़ा हुआ है एक एम्पुला, तो एम्पुला की संख्या कितनी हुई, जितनी संख्या लोब की रहती है, तो एम्पुला की संख्या भी 15 से 20, 15 टू 20। अब हर एक एम्पुला एक लेक्टिफेरस डक्ट में खुलता है, तो लेक्टिफेरस डक्ट की संख्या भी कितनी हुई, 15 टू 20। तो इन तीनों की संख्या सेम रहती है, किन किन की, लोब की, एम्पुला की एंड लेक्टिफेरस डक्ट की। कितनी संख्या, 15 से 20। और ये सभी लेक्टिफेरस डक्ट जो हर एक लोब से आ रही है, हर एक लोब की जो लेक्टिफेरस डक्ट है वो कलेक्टिवली यहाँ आके कहां पे खुलती है, nipple में, जो कि ब्रेस्ट का एक पॉइंटेड पार्ट है, डार्क पिगमेंटेड पार्ट है, यहीं से मिल्क आउट होता है, ठीक है। तो ये बात हो गई एक सिंगल लोब की। अगर इस सिंगल लोब में भी हम एक सिंगल एल्वियोलाई की बात करें, ए सिंगल एल्वियोलाई, तो ये होती है milk synthesis and secreting site. यहाँ की इनकी जो लेयर है, इनकी जो ये सेल्स हैं, इस लाइनिंग में जो है सेल्स में मिल्क का सिंथेसिस होता है और सिक्रेशन होता है। यहीं पर मिल्क का सिंथेसिस बनता भी यहीं पे, और यहीं पे इसकी एल्वियोलर कैविटी में मिल्क सिक्रेट होता है, यहीं पे कलेक्ट होता है, यहीं पर मिल्क भरा हुआ रहता है। तो ये कौन सी साइट हो गई, मिल्क सिंथेसिस साइट। तो ये हमने यहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर देख लिया, हर एक इसका पार्ट देख लिया कि पेक्टोरल मसल्स पाई जाती हैं जिनके आउटर लेयर जो रेड कलर की वो पेक्टोरल Fascia, ठीक पेक्टोरल Fascia के बाद जो है ब्रेस्ट लगा रहता है, जिसको ब्रेस्ट को फ्रेमवर्क प्रोवाइड करवाता है कनेक्टिव टिश्यू, जो कि दो टाइप का है, एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू और फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू। साथ ही इसमें जो ये स्पेस है इसमें फैटी टिश्यू भरा रहता है बहुत सारा, और अंदर जो है 15 से 20 लोब प्रेजेंट रहते हैं। लोब में प्रेजेंट एल्वियोलाई की संख्या वेरी करती है, कितनी भी हो सकती है, लेकिन लोब की संख्या 15 से 20 के अंदर होती है, और एम्पुला की संख्या भी 15 से 20 के अंदर होती है। फिर एम्पुला लेक्टिफेरस डक्ट में आके खुलता है, लेक्टिफेरस डक्ट की संख्या भी सेम होती है, सभी लेक्टिफेरस डक्ट nipple के अंदर खुलती हैं। Milk synthesis and secretion site alveoli होती है, सभी एल्वियोलाई एक गुच्छा के रूप में प्रेजेंट होती है। ग्रेप्स का जो गुच्छा होता है इस तरह प्रेजेंट होती हैं। इस गुच्छे को हम बोल रहे हैं ए सिंगल लोब, और single lobes mammary tubule, mammary ducts, ampulla lactiferous के थ्रू डायरेक्ट nipple में खुल जाती हैं। अब अगर हम बात करें इसके हॉर्मोन्स की, तो हॉर्मोन्स है यहाँ पर एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन जो कि फीमेल सेक्स हार्मोन है, और दो हार्मोन है प्रोलैक्टिन एंड ऑक्सीटोसिन जो कि प्रोटीनियस हार्मोन है। एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन तो सिक्रेट होते हैं ओवरी से जो कि स्टेरॉइड हार्मोन है, और प्रोलैक्टिन और ऑक्सीटोसिन सिक्रेट होते हैं पिट्यूटरी से, जो कि प्रोटीनियस हार्मोन है। इसमें से भी प्रोलेक्टिन जो हार्मोन है वो एंटीरियर पिट्यूटरी के लोब से सीक्रेट होता है और ऑक्सीटोसिन जो है वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी लोब से सीक्रेट होता है। क्या वर्क करते हैं ये? एस्ट्रोजन की अगर हम बात करें तो ये स्ट्रोमा एंड डक्ट्स की ग्रोथ करवाता है। स्ट्रोमा किसको बोल रहे हैं? ये जो फ्रेमवर्क प्रोवाइड करवा रहे हैं कनेक्टिव टिश्यू, फैटी एसिड, इन सबको हम स्ट्रोमा बोल रहे हैं। तो इस स्ट्रोमा की ग्रोथ में ये हेल्प करवाता है, क्योंकि ब्रेस्ट की जो साइज है वो प्यूबर्टी के बाद से ही बढ़ना शुरू होती है, प्यूबर्टी की जो किशोर अवस्था है उसमें बढ़ जाती है। तो इसके ग्रोथ के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल है? एस्ट्रोजन हार्मोन, जो कि कहाँ से सीक्रेट होता है? फीमेल की ओवरी से। फीमेल का सेक्स हार्मोन है, स्टेरॉइड हार्मोन है। साथ ही ये ग्रोथ करवाता है डक्ट्स की। ये जितनी भी डक्ट्स हैं, mammary tubules, mammary ducts, lactiferous duct, इन सब की ग्रोथ कौन करवाता है? एस्ट्रोजन। ठीक है। सेकंड अगर हार्मोन की बात करें, प्रोजेस्टेरोन। प्रोजेस्टेरोन एल्वियोलर ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल है। जो ये एल्वियोलाई है बहुत सारी, ये क्लस्टर ऑफ सेल्स हैं, क्लस्टर ऑफ सेल्स को हम एल्वियोलाई बोल रहे हैं। ये एल्वियोलाई की ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन है? प्रोजेस्टेरोन। नेक्स्ट हार्मोन की अगर बात करें, prolactin. Prolactin milk synthesis and secretion का वर्क करता है। जो यहाँ पर एक सिंगल यूनिट देखी थी हमने, a single unit of alveoli, जो कि milk synthesis and secrete, secreting site है। इनको मिल्क सिंथेसिस और सिक्रेट करवाने के लिए कौन, अ, प्रेरित करता है? प्रोलेक्टिन हार्मोन। मतलब यहां से सिंथेसिस भी होएगा और सिक्रेट भी होएगा, और कहां पे आ जाएगा? एल्वियोलाई की केविटी में। ये जो इसकी केविटी है इसमें मिल्क भरा रहेगा, लेकिन ये बाहर नहीं आएगा, बस यहां पर भरा रहेगा। तो नेक्स्ट हार्मोन की बात करें, ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन मिल्क इजेक्शन करवाता है। तो सिंथेसिस एंड सिक्रेशन कौन करवाता है? प्रोलेक्टिन। लेकिन इजेक्शन, इजेक्शन का मतलब है कि यहाँ पर एक कॉन्ट्रेक्टाइल सेल्स की लेयर होती है। जो ये एल्वियोलाई हैं, ये mammary tubules, ducts, lactiferous ducts हैं, इनकी जो सेल्स की लाइनिंग है वो कॉन्ट्रेक्टाइल होती है, मायोएपिथेलियम सेल्स बोलते हैं, जिनमें कॉन्ट्रेक्शन पाया जाता है। तो ऑक्सीटोसिन के प्रभाव के कारण उनमें कॉन्ट्रेक्शन शुरू हो जाता है, जिससे कि मिल्क इजेक्ट होता है बाहर nipple के थ्रू। तो ये इनका वर्क था। साथ ही यहाँ पर एक क्वेश्चन भी बन सकता है कि जैसे लाइक एल्वोलार की ग्रोथ के लिए कौन रेस्पॉन्सिबल है, तो प्रोजेस्टेरोन रेस्पॉन्सिबल है और प्रोलेक्टिन रेस्पॉन्सिबल है, जो कि मिल्क का सिंथेसिस और सिक्रेशन करवाता है, साथ ही एल्वोलाई ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ पे दो हार्मोन एल्वोलाई ग्रोथ के लिए रेस्पॉन्सिबल है, कौन कौन? प्रोजेस्टेरोन और प्रोलेक्टिन। ठीक है, एस्ट्रोजन के हमने वर्क देख लिए, स्ट्रोमा एंड डक्ट्स की ग्रोथ करवाता है और ऑक्सीटोसिन मिल्क इजेक्शन करवाता है। तो ये सब टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड होएगा हमारा उसकी आपको न्यूज़ मिल जाएगी।